भूटान के राजा ने बुधवार को फैमिली के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। इस दौरान वांगचुक की पत्नी और महारानी जेटसन पेमा और प्रिंस ग्यालसे भी वहां मौजूद रहे। लेकिन इस मुलाकात का सबसे बड़ा आकर्षण था प्रिंस ग्यालसे, जो नन्हे राजकुमार को पीएम मोदी ने खूब प्यार किया।
भूटान की रॉयल फैमिली चार दिन के दौरे पर भारत आई है। भूटान के राजा रानी के साथ हैं वहां के नन्हे प्रिंस। लेकिन हिंदुस्तान में इस रॉयल फैमिली के राजा तो यही नन्हे प्रिंस बने हुए हैं। यकीन नहीं है तो ये सुनिए, भारत के राष्ट्रपति भूटान के राजा और रानी से ज्यादा नन्हे प्रिंस को लोकप्रिय बता रहे हैं। हिंदुस्तान में सबके चहेते बने भूटान के प्रिंस की सबसे खास मुलाकात हुई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ। भूटान के राजा जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक अपनी पत्नी महारानी जेटसन पेमा वांगचुक और प्रिंस ग्यालसे के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलने पहुंचे। तो प्रधानमंत्री मोदी ने भूटान के प्रिंस से हाथ मिलाने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया। जवाब में नन्हे प्रिंस ने हाथ जोड़ लिए। इसके बाद भूटान के राजकुमार अपने पिता की गोद में बैठकर खेलने लगे। तो पीएम मोदी ने एक बार फिर हाथ मिलाने की कोशिश की। एक बार फिर नन्हे प्रिंस ने हाथ जोड़कर अभिवादन किया। प्रधानमंत्री छोटे राजकुमार की इस अदा के कायल हो गए। प्रधानमंत्री मोदी ने प्रिंस ग्यालसे को अपने पास बुलाने के लिए एक फुटबॉल दी। फीफा अंडर सत्रह वर्ल्ड कप की ये फुटबॉल थी। फुटबॉल मिल गई तो नन्हे प्रिंस उससे खेलने लगे। पीएम ने प्रिंस से बॉल वापस मांगी तो प्रिंस उसे छिपाने की कोशिश करने लगे। थोड़ी देर तक दोनों बॉल से खेलते रहे। पीएम मोदी ने भूटान के नन्हे प्रिंस को एक शतरंज भी खेलने को दी, लेकिन लगता है कि प्रिंस को फुटबॉल ज्यादा पसंद आई, क्योंकि शतरंज को वो दूर से ही देखते रहे और फुटबॉल से नजर नहीं हटाई।
सोच रहे होंगे कि कहीं पीएम मोदी फुटबॉल वापस ना ले लें। पीएम मोदी से गिफ्ट लेकर जब भूटान के राजकुमार विदेश मंत्री सुषमा स्वराज के यहां पहुंचे तो यहां भी सबकी निगाहें छोटे राजकुमार पर ही टिकी रहीं। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने राजकुमार के गालों को छूकर प्यार किया तो नन्हे प्रिंस भी उन्हें एक टक देखते रहे। यहां भी उन्हें गिफ्ट मिला, लेकिन वो खिलौना नहीं था, इसीलिए प्रिंस ने भी इस गिफ्ट में खास दिलचस्पी नहीं दिखाई, बस सबको देखते रहे। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज से मुलाकात के बाद रॉयल फैमिली पहुंची राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से मिलने। तो राष्ट्रपति ने भूटान के प्रिंस को इस दौरे का सबसे बड़ा आकर्षण कहा। नन्हे प्रिंस को यहां भी गिफ्ट मिला। इस गिफ्ट में चॉकलेट का एक पैकेट भी था, तो छोटे राजकुमार ने इसे तुरंत हाथ में पकड़ लिया। नन्हे राजकुमार को हर कोई प्यार कर रहा है, इसीलिए इस दौरे में भूटान की रॉयल फैमिली के असली राजा वही बने हुए हैं। Bureau report, Zee Media.